Hello friends, welcome for a new video. आज हम करने जा रहे हैं एक ऐसे HITAPP जिसका टाइम बहुत ज़्यादा दिखता है कि बहुत ज़्यादा समय दिया गया है और हो सकता है कि उसका अर्निंग पोटेंशियल हमें कम लगता है, बट ऐसा नहीं है, उसका अर्निंग पोटेंशियल बहुत अच्छा हो सकता है कुछ रूल्स को फॉलो करें तो। ठीक है, आज इसी के बारे में बात करेंगे। HITAPP का नाम है UN find content from website. ये दो तरीके से आती है, I think U N find U N U N find content से भी है और ई एन के नाम से भी आपको मिल जाएगा, जहाँ पर कि थोड़ा सा सेंट का डिफरेंस है। तो दो सेंट पर हिट आपको मिलने वाला है, एक हिट करने पे दो सेंट मिलेगा आपको प्रोडक्शन वर्क में अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो। ठीक है, और दो मिनट पर हिट का समय दिया गया है। तो ये समय इसलिए दिया गया है कि कोई यहाँ पर भी स्पैमिंग ना हो जाए, इसलिए यहाँ पे समय को बढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो आप एक मिनट में भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं होगा आपको, और ये बहुत अच्छी मात्रा में पब्लिश होती है। मात्रा का मतलब है हिट्स बहुत ज़्यादा आती हैं इसकी। ठीक है, तो आप इसे आराम से कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें हम समझेंगे कि इसमें और दूसरे टाइप्स में क्या डिफरेंस है, जो जिनका सेम सिमिलर कंसेप्ट है। आपने कंसेप्ट मॉड्यूल में सीखा है जो आपको बताया गया था, और जो यूजर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए फिर से रिपीट कर देता हूँ। वहाँ पर डिटेल में समझाया था मैंने, यहाँ पर आपको बुरी बता देता हूँ कि क्या है। आपको यहाँ पर सिर्फ हम जो दूसरी हिटअप्स करते हैं ना, जैसे एंटिटी क्यूरेशन क्राउड, वहाँ पर भी यही करना होता है हमको। ठीक है, यहाँ पर भी वही करना है आपको, बस बिजनेस की website पर जाके नेम और एड्रेस देखना है कि वो मैच करता है या नहीं करता, जवाब देना है आपको। ठीक है, तो ये इसका मेन कंसेप्ट है। बट यहाँ पर आपको अलग सर्च कुछ नहीं करना है, आपको बस जो लिंक दिया है वहाँ जाइए और सर्च कर लीजिए, अगर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो आंसर दे दीजिए। इतना सिंपल है, इसलिए इसका थोड़ा रेट कम है। ठीक है, अभी हम चलते हैं QUALIFICATION में, और QUALIFICATION में जाने से पहले कुछ चीज़ें आपके लिए हैं। तो I think मैं प्रेजेंटेशन ऑन करूँगा और यहाँ से आपको बताना चाहूँगा कि ये रूल्स मैट्रिक्स है। ठीक है, इस रूल्स मैट्रिक्स को आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। इसमें क्या करना है वो समझाया है मैंने सिंपल से लैंग्वेज में कि अगर आपको सिचुएशन और केसेस क्या क्या हो सकते हैं, बस ये चार केसेस होंगे, इसके अलावा कोई एक भी केस नहीं आने वाला है। ठीक है, या तो होगा कि बहुत बिजनेस नेम एंड एड्रेस होगा वो मिल जाएगा उस लिंक पे, तो आप क्या करेंगे, आपको उस लिंक का लिंक को कॉपी करना जहाँ पर आप वो जहाँ पर वो website पे शो हो रहा है, और पेस्ट कर देना और सबमिट कर देना। ठीक है, चेकबॉक्स में कुछ भी नहीं करना है और नो इन्फॉर्मेशन नीडेड कमेंट में कुछ कमेंट नहीं लिखना आपको। ठीक है, कुछ भी कमेंट लिखने की जरूरत नहीं है अगर आपको लिंक मिल जाता है तो, जहाँ पर वो वेरीफाई हो जाता है। ठीक है, जहाँ पर नाम और एड्रेस उस लिंक पे वेरीफाई होता है जो उन्होंने दिया हुआ है क्वेश्चन में। ठीक है, अगर आपको जब आप उस website पर नेविगेट करते हैं और आपको सिर्फ नाम फाउंड होता है या फिर सिर्फ एड्रेस फाउंड होता है या दोनों में से कुछ भी फाउंड नहीं होता है, तो दोनों तीनों के केस में चेक द चेक बॉक्स करना पड़ेगा आपको। वहाँ पर एक चेक बॉक्स दिया उस पर करना और नो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हुई है वहाँ पे मिली नहीं है आपको उस website लिंक पे, तो उस पर चेक बॉक्स पे चेक करेंगे और जो कमेंट है वहाँ पर लिख देंगे जो भी कमेंट होता है। अगर नेम है एड्रेस नहीं है तो लिख देंगे नो एड्रेस अवेलेबल, अगर एड्रेस से नेम नहीं है तो नो नेम अवेलेबल ऐसा लिख सकते हैं, और दोनों चीज़ नहीं है तो लिख देंगे नथिंग इज अवेलेबल। और अगर आप वहाँ पर कोई एरर आता है फोर ज़ीरो फोर का, जैसे कि पेज लोड नहीं होता, उस केस में भी नो इन्फॉर्मेशन, और जो भी पेज का एरर है आप वहाँ पर वो डाल सकते हैं। अगर दूसरी लैंग्वेज में आता है तो वहाँ ध्यान दीजिएगा, आपको लैंग्वेज ट्रांसलेट करके समझना पड़ेगा और फिर क्रॉस वेरीफाई करना होगा। ठीक है, तो दो HITAPP कौन सी है एक बार देख लीजिए। एक ये होती है आपका E N U N find content from website, इसकी बात कर रहा हूँ मैं, एक ये और एक ये। ठीक है, और दो और आती है सिमिलर, कंसेप्ट सिमिलर है, कुछ नहीं करना है आपको, देखते जाइए QUALIFICATION समझ में आ जाएगा आपको। और थोड़ा सा यहाँ प्रोसेस आपको गाइड कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये process of finding business information कैसे करना है। ओपन द website, आपको website को ओपन करना पड़ेगा।
फर्स्ट स्टेप के अंदर जैसे आप website ओपन कर लेंगे, ये देखिए फर्स्ट स्टेप है, website ओपन कीजिए, लोकेट कीजिए बिजनेस को, ठीक है, ट्रांसलेट कीजिए, अगर कुछ भी वहाँ पर website में दूसरी लैंग्वेज में है तो अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके वहाँ से इन्फॉर्मेशन को कंपेयर कीजिए और फोर्थ में रेटिंग कर दीजिए और साथ में सबमिट करना। रेटिंग का मतलब है सिलेक्शन करना है और फिर सबमिट करना है आपको, ठीक है। ये इसका प्रोसेस है, कैसे क्या करना है। इसके लिए कुछ पॉइंट्स रिमेंबर के लिए वो यहाँ आप देख लीजिए। क्या रिमेंबर देखना है आपको, ध्यान क्या देना है आपको, डबल चेक करना है आपको। जो भी वर्क आप करते हैं ना सबमिट करने से पहले डबल चेक कीजिए, ठीक है, कोई मिस्टेक तो नहीं कर रहे हैं। उसके बाद में रिमेंबर टू बी एक्यूरेट, आपको एक्यूरेट होना है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। Thoroughly efficient in your search, आपकी जो सर्च होती है ना उसमें एफिशिएंट होना है आपको, अच्छे से करना है, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करना है। जितना बेटर रिजल्ट आपके रहेंगे the more hits you can complete, उतना आगे तक जा पाएंगे। मतलब सपोज अगर हिट्स अवेलेबल है तो आप और कंटिन्यू कर पाएंगे जो भी समय दिया हुआ उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन अगर आपने एक्यूरेसी नहीं बरती ना तो पाँच छः सात आठ दस बीस के बीच में ही टाइम डिसेबल हो जाएगा, ठीक है। और अगर हो जाते हैं तो सिक्सटीन डे वेट कर लीजिएगा, which means more money for you, ठीक है। अच्छा एक्यूरेसी से काम करेंगे तो आपको अच्छा अर्निंग हो पाएगा। Submit hit in given time, not earlier than given time, जितना समय दिया है इंटरफेस पे उसी में सबमिट करना है हमको, ठीक है। तो ये इसके कुछ पॉइंट्स थे, आप इस पॉइंट्स का ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहूँगा, ये क्वेश्चन पोल था, मैं यही समझा देता हूँ आपको क्यों बनाया गया था ये, इसलिए था। On which page of website can you typically find the business address, कहाँ मिलेगा, तो सिर्फ कॉन्टैक्ट अस पेज पे देखिएगा, ठीक है। कॉन्टैक्ट अस पेज देखना है मैक्सिमम केसेस में, और अगर चेन बिजनेस है तो वहाँ पर स्टोर लोकेटर में चेक कर लीजिएगा। अगर वहाँ नहीं मिलता है तो फिर जो दूसरा ऑप्शन है ना, नो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल, वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। ज़्यादा रिसर्च मत कीजिएगा। What should you do if you can only find the business name but not the address on a website. आपको चाहे नेम मिले, एड्रेस मिले या दोनों ना मिले, आप क्या करेंगे, आपको सिर्फ ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, check the no information check box, ठीक है। और वहाँ पर कमेंट प्रोवाइड करना है कि क्या आपको नहीं मिला है और सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये इस HITAPP का कंसेप्ट था। अब हम आते हैं QUALIFICATION पार्ट पे, क्वालिफाई पे चलते हैं। गाइडलाइन रीड करना चाहिए तो रीड कर लीजिए, बट मैंने सिंप्लीफाई कर दिया, आपको रीड करने की जरूरत नहीं होगी। तो यहाँ देखते हैं दो अटेम्प्ट्स मिलने वाले हैं और दस हिट्स आने वाली, ठीक है, सिर्फ दो ही चांस है, तो अच्छे से कीजिएगा। और देखते हैं पहला क्वेश्चन कौन सा आता है हमारा। तो यहाँ हम देखते हैं पहला क्वेश्चन है यहाँ पर बिजनेस का नेम। अब देखिए थोड़ा सा इंटरफेस को समझ लीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये है बिजनेस इन्फो जो आपको वेरीफाई करना है। उसमें दो चीज़ें महत्वपूर्ण होती है, एक होता है बिजनेस का नाम और एक होता है उसका एड्रेस, ठीक है। और कहाँ से रिसर्च करना है आपको, ये यहाँ से इस लिंक से, ये जो लिंक दिया इस पर क्लिक करेंगे ना तो नए टैब में ओपन हो जाएगा। इस पर क्लिक करना है, इसके या तो डायरेक्ट होम पेज पे देख लीजिए ये डिटेल अवेलेबल है क्या, या मैच होती है क्या। मैच होती है तो सीधे आपको अगर वो कॉन्टैक्ट अस पेज पे मैच होता है तो कॉन्टैक्ट अस वाला लिंक लीजिएगा और यहाँ पेस्ट कर दीजिएगा और सबमिट कर दीजिएगा। और अगर मैच नहीं होती ना नेम मैच होता है ना एड्रेस मैच होता है, सपोज नेम भी मैच नहीं हो रहा है, एड्रेस भी मैच नहीं हो रहा है, या दोनों में से कोई एक चीज़ मैच हो रही है, या फिर फोर ज़ीरो फोर का एरर आ रहा है आपको, ठीक है। अगर फोर ज़ीरो फोर का एरर भी आता है तो इन सबके केस में क्या करेंगे, नो इन्फॉर्मेशन इसे सेलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे कमेंट का बटन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ कुछ नहीं करना है, यहाँ पर कमेंट के अंदर आपको टाइप कर देना है क्या नहीं मिला, ठीक है, और क्या एरर था वो टाइप करके सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है। बस यही करना है इस टाइप के अंदर, ठीक है। तो चलते हैं हम यहाँ पर और देखते हैं फर्स्ट ये बिजनेस नेम है, रिवेट सॉल्यूशन और एड्रेस ये है। तो मैं क्या करता हूँ, हमेशा एड्रेस को आप कॉपी कर लीजिएगा, नाम तो आपको याद रहेगा। तो मैं इसे यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं उस पर क्लिक करूँगा ना तो वो नेविगेट करेगा मुझे इस बिजनेस पे, रिवेट सॉल्यूशन, यहाँ देख रहे हैं आप। अब यहाँ देखिए, अब आपको ज़्यादा कुछ भी रिसर्च नहीं करना, सिर्फ दो चीज़ देखना है। फर्स्ट तो यहीं देख लीजिए होम पेज पे अवेलेबल है क्या, अगर यहाँ अवेलेबल है तो ठीक है, कई website होम पेज पे भी दे देती है एड्रेस, और अगर यहाँ अवेलेबल नहीं होता है, पूरा स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, ठीक है, जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिएगा। नहीं होता है तो फिर इसका कॉन्टैक्ट्स देखिए कहाँ पर है, तो यहाँ देखिए कॉन्टैक्ट्स का दिया हुआ टैब, इस पर क्लिक कीजिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये इसके कॉन्टैक्ट्स के सब पेज पर ले जाएगा। देखिए यहाँ यूआरएल में देखिएगा जहाँ पर मेरा कर्सर है, ठीक है, यहाँ इस जगह देखिए ये कॉन्टैक्ट का है, और यहाँ पर आप देखते हैं कि क्या एड्रेस मेंशन किया है या नहीं किया है इन्होंने, ठीक है। स्क्रॉल डाउन कीजिए तो यहाँ पर ये अजमान यूनाइटेड अरब अमीरात दिया हुआ है, ओके। तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, I think B one four T two, और ये कुछ डिफरेंट लैंग्वेज में है, तो जब भी ऐसा कुछ आता है ना उसे ट्रांसलेट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ दिया हुआ है, लोकेशन मेंशन किया हुआ है अजमान यूनाइटेड अरब इमारात, ठीक है। तो ये है इसका एड्रेस, यहाँ पे आप लोगो भी देख सकते हैं, थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिएगा इस जगह पर, ठीक है, यहाँ पर ही लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आपको ना सारे डिटेल एक जैसे नहीं देखना है कि आपको एक चीज़ भी मिस होती है, अगर सिटी मिलता है, प्लेस मिलता है तो आप उससे ले लीजिएगा, ठीक है। अभी हम यहाँ देखते हैं और डिटेल में क्या है, रिवेट सॉल्यूशन, और यहाँ पर ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन और दिया गया है, आप स्क्रॉल अप कीजिए और यहाँ देखिए तो ये कॉन्टैक्ट का पेज है और यहाँ पर हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली है। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं और यहाँ देखिए B one four double two तो है, और ये क्या चीज़ है इसको आप देख लीजिए ट्रांसलेट करके, तो हम इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लेते हैं। जो भी ऐसा आता है जो ट्रांसलेट नहीं है दूसरी लैंग्वेज में, आपको उसे ट्रांसलेट करना होगा और समझना होगा क्या चीज़ है वो, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हम ट्रांसलेट कर लेते हैं और क्या चीज़ है वो समझ लेते हैं यहाँ पे, ओके। तो यहाँ दिया हुआ आई थिंक सिटी हो सकती है या कोई प्लेस होगा, तो देखते हैं क्या है यहाँ पर और समझ लेते हैं इस चीज़ को। इसे कॉपी करके ही कर लेते हैं ट्रांसलेट, और आप इसे गूगल ट्रांसलेट में कर सकते हैं या फिर कोई एक्सटेंशन है तो वो भी उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे ट्रांसलेट पे मैं जाता हूँ तो डिटेक्ट लैंग्वेज के बाद में ये ट्रांसलेट करके हमारे पास ये अजमान लेके आ रहा है, ठीक है, ये अजमान है कुल मिला के, ठीक है। अब हम यहाँ आते हैं और हमने देखा था ये अजमान ही है, यूनाइटेड अरब अमीरात है, तो इट मीन्स कि क्या है, यही है इसका, ठीक है। तो इस केस में इसे यहाँ से क्लोज कीजिए। अब आपको लिंक जहाँ से आपने वेरीफाई किया ये मिल चुका, रिवेट सॉल्यूशन भी बिजनेस का नाम है और यूआरएल में ही डेट देख सकते हैं आप यहाँ पे, और साथ में अजमान में है अवेलेबल। तो अब क्या करेंगे, आपको नो इन्फॉर्मेशन पे नहीं जाना है, आपको यहाँ पर करना है पेस्ट कि हमने वेरीफाई किया, कॉन्टैक्ट में अवेलेबल है और सबमिट कर देना है, ठीक है। ये केस हो चुका है। अब सेकंड केस देखते हैं, यहाँ पर क्या है, बॉर्डर्स, और ये है आपका बिजनेस, ठीक है, और यहाँ पर ये है इसकी इंफॉर्मेशन। तो सबसे पहले स्टेप में यहाँ पे क्लिक कीजिए website पे और रिसर्च कीजिए कॉन्टैक्ट अस पेज में या होम पेज पे, इसके अलावा कहीं पर भी मत जाइएगा, ठीक है। और यहाँ देखिए बॉर्डर्स का है, और यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं हम देख लेते हैं, जैसे कि ये, ये एड्रेस में से कुछ भी मिल जाता है तो हम चेक कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ आएंगे, सबसे पहले पेज को लोड होने दीजिए, ये दूसरे लैंग्वेज में पेज है तो आप इसे ट्रांसलेट कर लीजिएगा इंग्लिश में तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम इसे ट्रांसलेट कर लेते हैं इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, ऑटोमेटिक आ जाता है गूगल के अंदर, तो इसे क्लिक करेंगे तो ये ट्रांसलेट हो जाएगा। जैसे ये ट्रांसलेट होता है उसके बाद आप चेक कीजिए, तो हम यहाँ देखते हैं कहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिया गया है, तो उससे हम ईजी चेक कर पाएंगे। कुछ सेंटर है और L five three four nine और ये चीज़ें इन्फॉर्मेशन में यहाँ दी गई है, ठीक है। तो मैं अभी क्या करता हूँ, यहाँ पे क्रॉस चेक कर लेता हूँ मैंने जो कॉपी किया था उससे। तो मैं यहाँ पे, यहाँ क्लिक करके जो मैंने कॉपी किया वो मैं यहाँ पेस्ट करने वाला हूँ, और देखिए ये है, ये है, ठीक है, और five three five four three nine भी मिल रहा है और ये भी मिल रहा है, ओके। और इसका नाम भी बॉर्डर्स ही है, तो ये एक तरीके से मैच हो रहा है यहाँ पे। अभी हम इसे फिलहाल इरेज करेंगे यहाँ से, और यहाँ पे हमें सिटी देखना होगा। देखिए ये चीज़ तो मिली है हमें, शॉपिंग सेंटर है, बॉर्डर शॉपिंग सेंटर। तो यहाँ देखिए नेम क्या है, बॉर्डर, और आई थिंक नेम मैच नहीं हो रहा है, उसके बाद ये दे दिया है, ठीक है। तो इसको आप ट्रांसलेट करके देखिए तो समझ में आ जाएगा इंग्लिश में कि क्या ये किसी और लैंग्वेज में तो नहीं लिखा है। एक बार मैं इसे जस्ट इनलाइन ट्रांसलेट ही करूँगा जिससे कि हम यहीं पर देख सकें इसकी पॉसिबिलिटीज़, और अगर इनलाइन नहीं होता है तो हम यहाँ चेक कर लेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को एक बार देखेंगे क्योंकि बिजनेस नेम मैच होना ज़रूरी है। अगर दोनों में से कुछ भी एक मैच नहीं होता है तो हमारा नो इन्फॉर्मेशन वाला केस बन जाएगा ये। तो हम यहाँ पर पेस्ट करते हैं और वेरीफाई करते हैं इसे कि क्या ये दूसरे लैंग्वेज में है या कुछ नाम ही ऐसा है। तो यहाँ चेक कर लेते हैं एक बार क्या चीज़ है ये। ओके, ये डिक्शनरी है, हम ट्रांसलेटर पे चलते हैं। शॉपिंग सेंटर लिखा हुआ है, ठीक है वो। तो इसका जो मतलब होता है ना वो शॉपिंग मॉल ही होता है। यहाँ आप देख रहे हैं ना, इसका जो मतलब जर्मन लैंग्वेज में है उसका मतलब शॉपिंग मॉल ही होता है एक तरीके से। तो ये क्या हो जाएगा, बॉर्डर शॉपिंग सेंटर। तो ठीक है, नाम मैच हो चुका है। और यहाँ पर एड्रेस की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर एक बार साइड बाई साइड कंपेयर करते हैं हम। देखिए मैं यहाँ ले आता हूँ जिससे कि ईजी हो जाएगा दोनों को आमने सामने कंपेयर करने के लिए। तो अब यहाँ देखिए ये है आपका एस सी एच एन ग्रीविसिस, ये मेंशन हो रहा है, सिक्स भी मेंशन हो रहा है और five three four five four three nine है, और तो ये मैच हो चुका है आई थिंक। तो ये सीधे इसी पेज पे दिया हुआ है, तो आप इसे कॉपी कर सकते हैं। यहीं से हमें कॉन्टैक्ट में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम कॉन्टैक्ट के पेज पे जाएँ। फिर भी आप कॉन्टैक्ट पे जाइए और एक बार इसे कॉन्टैक्ट पे क्लिक कीजिए और देखते हैं कि क्या कॉन्टैक्ट पे भी इन्फॉर्मेशन यही है या कुछ नहीं दिया हुआ है, वो देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ चेक करते हैं, आई थिंक इसमें कॉन्टैक्ट में यहाँ पर कुछ नहीं है, बट इनके होम पेज पे ये मिल चुका है हमको। तो मैं अभी यहाँ से इसे क्लोज़ करूँगा और यहाँ पर यहाँ पर सीधे आएंगे और उस लिंक को जहाँ से हमने लिया है वो पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो आई थिंक यही पेज था, तो इसी को वापस से ओपन कर दीजिए और यहाँ पर इस लिंक को फिर से हम कॉपी करेंगे बॉर्डर्स, क्योंकि हमने वो वेरीफाई किया है, ठीक है। तो जब वेरीफाई हो जाता है तो आप यहाँ पे जाइए और सबमिट कर दीजिए अपने जजमेंट को। फिर वही करना है आपको। फिर देखिए यहाँ पे ई आई कोटे और ये दिया हुआ है, तो आप पहले ट्रांसलेट कर लीजिए, अगर होता है तो आप यहीं पर ट्रांसलेट करके समझ लीजिए क्या चीज़ है ये, और देख लेते हैं हम यहाँ पर और समझ जाते हैं पहले क्या है यहाँ पर। आई थिंक ये पहले वाला वर्ड ही है, अभी यहाँ पे इसे कॉपी कीजिए और फिर से आपके ट्रांसलेटर पे आइए, पेस्ट कीजिए और ट्रांसलेट कर दीजिए और देख लीजिए कि क्या बन रहा है। देखिए तो ये डायरेक्ट लैंग्वेज में कैटालियन लैंग्वेज है, एल खोटे इंग्लिश, ओके। तो आई थिंक ये इस तरह से दिख रहा है, हम यही शब्द मैच करेंगे वहाँ पे, और ये है प्लेसे डे फोर्टीन करके, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए और देखिए कि क्या बिजनेस के होम साइट पे या उसके कॉन्टैक्टर्स पे ये इन्फॉर्मेशन मतलब नेम और बिजनेस का एड्रेस वेरीफाई हो रहा है क्या। तो यहाँ देखते हैं, यहाँ पर अगर दूसरी लैंग्वेज में आता है तो आपको ट्रांसलेट करना होगा, इस बात का ध्यान दीजिएगा। हम कर रहे हैं E N U N find content from website, आपको website से कंटेंट फाइंड करके वेरीफाई करना है और जवाब देना है, ठीक है। तो ये लोकेशन दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। साइड बाय साइड ओपन करेंगे, मैच करेंगे, बिजनेस नेम मैच करना है और हमें मैच करना है उसका एड्रेस, तो ये नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा, अलग से कुछ भी रिसर्च मत कीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए प्लेसा डे ओके, और कुछ यहाँ पे दिया हुआ है और इन्फॉर्मेशन है आई थिंक यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है पूरा एड्रेस दिया हुआ है पी एल डेक क्लेटोना। ओके, ये मैच हो रहा है, फोर्टीन है, zero eight double zero two Barcelona. अब बिजनेस का नाम भी आप देख लीजिए, ये मैच होता है कि नहीं होता। देखिए डेडिकेटेड नेम ही है जो यू आर एल है यहाँ पे, ये भी मैच हो रहा है, तो मतलब आपको यहीं पर मिल चुका है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं। अब देखिए ये कंपनी website है कि भी नहीं, एक बार ये कोई एग्रीगेटर तो नहीं है, तो आई थिंक इस website पर तो हमें मिल चुका है, इनके स्टोर से सर्विसेज से, तो आई थिंक ये डेडिकेटेड पेज हो चुका है। आप क्या करेंगे, सीधे यहाँ पे आएंगे, उस लिंक को यहाँ पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे आके सबमिट करेंगे जजमेंट को। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आया आपका पापा मॉलमिनी। ये है आपका बिजनेस का नाम, ये है आपका बिजनेस का एड्रेस और ये website है। आपको यहाँ पे दिए फर्स्ट स्टेप पे रिसर्च करना है, यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक कीजिएगा और लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको वेरीफाई करना है कि इसी website के ऊपर ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है या नहीं। कौन सी वाली इन्फॉर्मेशन, ये वाली बिजनेस नेम और एड्रेस। तो नाम क्या है इसका, पापा मॉलमिनी। और यहाँ पर देखते हैं तो ये इस तरह से होना चाहिए, ये जो एड्रेस में है, ठीक है। ये देखिए 404 वाला केस आ चुका है। यहाँ देखिए ऊपर दिया हुआ है 404 नॉट फाउंड। जब भी ऐसा आता है ना तो आपको वहाँ पर चेक बॉक्स पे जाना होगा, क्योंकि हम वेरीफाई तो नहीं कर पाएंगे ना। तो आप यहाँ पर आइए और नो इन्फॉर्मेशन पे जाइए और ये यहाँ पर लिख दीजिए। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कमेंट में जो एरर मिल रहा है आपको वो, तो हम यहाँ लिखेंगे unable to verify the details, ठीक है। ये लिख के यहाँ से सबमिट कर दीजिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में बिजनेस नेम आ चुका है आपका लेबोरो स्टार लगुना एजुल। ओके, तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप कहता है कि आपको जो website का लिंक दिया है ना क्वेरी में, उसी पे क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो वह वेब पेज ओपन हो जाएगा। फिर उस वेब पेज पे लोकेट करना है आपको ये डिटेल। कौन सी डिटेल लोकेट करना है एक बार देख लीजिए, ये वाली business name and business address. तो यहाँ हम बात करते हैं तो आई थिंक ये ले लेते हैं, पिन कोड जिप कोड से ले लेते हैं और वाराडेरो। और यहाँ पे चेक करिए ऊपर भी वाराडेरो लिखा हुआ है, तो आई थिंक पॉसिबिलिटीज़ है। आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं स्क्रॉल डाउन करके पूरा, या फिर कॉन्टेक्टस में जाइए, वहाँ तो होना ही चाहिए। तो हम पहले यहाँ देखेंगे क्या इन्होंने फुट, फुटर में कहीं पर दिया है, मेंशन किया है क्या। आई थिंक यहाँ तो कुछ नहीं है। कॉन्टेक्टस पे एक बार चलेंगे तो अलग से इसे ओपन करेंगे कॉन्टेक्टस पेज को, इसको अलग ही टैब में ओपन कर लेंगे। इसे हम राइट क्लिक करते हैं, ओपन इन न्यू टैब करते हैं, जिससे कि हम दोनों पेज को वेरीफाई कर सकें। तो यहाँ पर ही पेज लोड हो चुका है। एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि इन्होंने कॉन्टेक्टस में क्या सिर्फ फॉर्म दिया है या एड्रेस भी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ देखते हैं, स्क्रॉल डाउन कीजिए और समझिए, यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या लगूना एजुल तो दिया हुआ है, देखिए स्क्रॉल डाउन कर जब तक कि आपको ये देखिए यहाँ पर एक लोकेशन का दिया हुआ है, क्या है, बड़ौदा क्यूबा होटल हाईलाइट है यहाँ पे। और आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं, कई बार क्या होता है कि डेडिकेटेड जगह पर नहीं लिखा होता है, तो उस केस में आपको पेज पे भी ढूंढना होगा। फिलहाल मैं स्क्रॉल डाउन करूँगा पूरा और देखने की कोशिश करूँगा कहाँ पे इन्होंने अच्छे से मेंशन किया है नाम को, ठीक है। तो यहाँ पर इट है सब eighteen four and five star के बारे में बात की गई है।
और ये देखिए लेबोर स्टार लगुना अजुल तो यहाँ लिखा हुआ है वैसे भी। और यहाँ पर हम आएंगे तो यहाँ देखिए ये इसका नाम तो मैच हो चुका है। और अब आपको देखना है कि इसमें से क्या मैच होता है, तो मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ, सेवनटीन को कॉपी करके एक बार यहाँ सर्च करता हूँ, ठीक है। तो ये कीवर्ड आप कर सकते हैं, अगर आपको ढूंढने में दिक्कत होती है तो आप कीवर्ड का उपयोग कीजिएगा। सेवनटीन लिखता हूँ, क्या सेवनटीन यही पेज पर कहीं पर है क्या? ये नहीं है, कोई बात नहीं है। तो दूसरा लेते हैं हम, दूसरा जो कीवर्ड में हम ले लेते हैं यहाँ पे जिप कुछ दिया है क्या, आ, इसी नाम को लेते हैं आई थिंक, या जिप कोड को लेते हैं, जिप कोड ज़्यादा सही रहता है। इसे कॉपी करेंगे यहाँ से और कंट्रोल एफ और कंट्रोल वी करके सर्च करेंगे। आई थिंक ये यहाँ मेंशन नहीं है जिप कोड भी, तो एक बार देखेंगे फिर से, वेट कीजिए। यहाँ देखते थे कि यहाँ कुछ मेंशन किया है, ये क्या दिया है, पिक का डेस्टिनेशन दिया हुआ है, लगुना अजुल, लिब्रो स्टार लगुना अजुल एक डेस्टिनेशन है इनका, ओके। और डेट्स भी दिया हुआ है, तो इस पर देखते हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ है। एड्रेस में के एम सेवनटीन ऑटोस पे, इसको एक बार ट्रांसलेट करते हैं, ठीक है, देख लेते हैं इसे ट्रांसलेट करके कि क्या यह कुछ और, जैसे ये है ऑटोपिस्टा, आई थिंक ये लोकेशन का नाम है क्या है वो समझ में आ जाएगा हमें। तो यहाँ देख लेते हैं इसे एक बार, कॉपी करेंगे फिर से और यहाँ पेस्ट कीजिए, ट्रांसलेट कीजिए। स्पेनिश में लिखा हुआ है साउथ हाईवे, ठीक है, और साउथ हाईवे मिला हुआ आपको ना, सेवनटीन साउथ हाईवे वेरडोरा में है ये। यहाँ आप देखते हैं, तो यहाँ देखते हैं वेरडोरा तो कहीं दिख नहीं रहा, तो काम करते हैं हम सिर्फ इस नाम को कॉपी करेंगे। देखिए रिसर्च आपको अच्छे से करना है, अगर आपको लगता है कि नहीं ये पॉसिबिलिटी है, ये बिजनेस हो सकता है, इसके अंदर हम वेरीफाई कर सकते हैं, तो इतना रिसर्च कीजिएगा, नहीं तो आपको लगता है तो सीधे नो इन्फॉर्मेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसे कॉपी करते हैं और यहाँ चेक करते हैं कहीं पे दिया है क्या, मेंशन किया है इन्होंने। देखिए यहाँ कहाँ कहाँ मेंशन किया है इन्होंने, यहाँ दिया हुआ है वरोडा क्यूबा, ये दिया भी है कि होटल हाईलाइट है यहाँ, what would you do with hand driven, ठीक है, यहाँ देखते हैं, यहाँ मेंशन तो किया है इन्होंने वाराडेरो क्यूबा, यहाँ देखेंगे वाराडेरो और क्यूबा भी दिया हुआ है। और ये जो ये जो इन्फॉर्मेशन है जो हमने देखी थी, जिसे हम कह रहे हैं साउथ हाईवे और four double two double zero, ये देखना आपको साउथ हाईवे में है ये चीज़ें, ठीक है। ये देखिए map is the Helicos premium and the access of Libros Laguna Azul just a few. तो हम एक काम करते हैं और देखेंगे, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, choose the room you like, ठीक है, और फाइंड मोर है, न्यूमरोस में है, रेस्टोरेंट है, unforgettable experience in Varadero, plan your trip to Varadero. यहाँ देखते हैं आई थिंक ये मैप है और with direct beach access four minute का, ठीक है, six minute thirty kilometre from the Varadero golf club से इतना दूर है ये थर्टी किलोमीटर पे, ठीक है, इसकी लोकेशन है और यहाँ पर ये फीचर्स हैं इसके सारे के सारे। स्क्रॉल डाउन और करेंगे और देखेंगे कहाँ कहाँ पर दिया है, what else you find in the hotel है।
Cuba Hotel Resort is a leading hotel chain, the promoter responsible tourism model focus. Okay, तो आई थिंक यहाँ से हम एग्जैक्टली नहीं ले पा रहे हैं इन्होंने जो हमें डिटेल चाहिए। हमें यहाँ पर जिप तो मिलना चाहिए। और एक बार ये देखते हैं, ये देखिए ये four two two double zero है, ये क्या चीज़ है, इसे एक बार देख लेते हैं जिप कोड कहाँ का है। कई बार आपको इस तरह सर्च भी करना होगा किसी किसी केसेस में। तो देख लेते हैं यहाँ पर ये कहाँ का एड्रेस है, कहाँ का ये पिन कोड है, ठीक है, जिप कोड। तो सर्च करते हैं, ये है मिनवाली साइबो पोस्ट कोड। यहाँ देखिए पोस्टल कोड इन मलेशिया का है ये, और कहाँ का है, कापार मलेशिया, क्लांग मलेशिया। ओके, यहाँ देखेंगे क्यूबा वाराडेरो। अब एक काम और करते हैं, मैं अभी यहाँ से फिर से चलूँगा इस पर, ये क्लोज़ कर देंगे और एक बार फिर से देख लेते हैं इसे। यहाँ से इसे क्लोज़ करेंगे और यहाँ पर देखिए Iberostar Laguna Azul name man match हो रहा है पर एड्रेस नहीं मिल रहा अभी तक हमें, तो ये नो इन्फॉर्मेशन वाला ही केस लग रहा है। और देखते हैं यहाँ पे वाराडेरो, ये होटल का डेस्टिनेशन है, इसे फिर से मैं क्लिक करूँगा कॉन्टेक्ट पे, तो यहाँ पर ये ओपन हो रहा है पॉपअप, इसे क्लोज़ कीजिए। मंडे टू फ्राइडे क्लोज़ करेंगे। यहाँ पर क्या चीज़ें देखते हैं होटल डेस्टिनेशन में, वाराडेरो में सी ऑल होटल्स इन क्यूबा में है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आई थिंक ये वाला है, इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। यहाँ पर अलग अलग दिया हुआ है लेब्रोना। अब हमारा वाला देखते हैं कौन सा वाला है, लगुना अजुल है, लेब्रोस्टार लगुना अजुल है, ठीक है। तो हम वापस चलेंगे यहाँ पे और यहाँ पर ठीक है यही ओपन किया है इन्होंने। यहाँ से फिर से देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं एक बार, देखते हैं क्या चीज़ है। और उसके बाद ये ये है, ठीक है, लेब्रोस्टार इब्रोस्टार लगुना अजुल। तो ये मेन नेम तो मैच हो रहा है आपका यहाँ पर, ठीक है, नेम मैच हो चुका है, बट आपको यहाँ देखना है, डेस्टिनेशन पिक करना है आपको ना। यहाँ पे क्लिक करते हैं एक बार, इसने कहीं एड्रेस दिया या नहीं दिया है वो देखना होगा हमें जिप कोड के साथ में। वह वाराडेरो तो दिया हुआ है, वाराडेरो क्यूबा दिया हुआ है, और यहाँ देखेंगे तो वाराडेरा क्यूबो क्यूबा है, बट ये जो साउथ वेस्ट का जो था ना ये एड्रेस पूरा नहीं है एड्रेस यहाँ पे। यहाँ देखते हैं, स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा सा और, तो अगर टाइम लगता है तो आप टाइम लीजिएगा, कोई ज़रूरत नहीं, दो मिनट ऐसे दिया है आपको, किसी किसी क्वेश्चन में आपको समय लग सकता है, जिससे कि आपकी एक्यूरेसी पे कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। तो आई थिंक ये क्या चीज़ है, ये गूगल मैप का डाटा है, गेट डायरेक्शन है, फिल्टर बाय में कुछ ऑप्शन होंगे, देखते हैं।
View all shopping, night life, accommodation, ये वाराडेरो है, ठीक है। और इसका कुछ एड्रेस तो नहीं दिया हमें। व्हाट काइंड ऑफ फूड, ये सब चीज़ें हैं। फिर यहाँ क्या लिखा हुआ है, is a leading chain, it has a fifteen, okay. यहाँ इसके बारे में tourist destination of the island of Cuba, Cuba hotel and resort office, okay. तो यहाँ पर तो कुछ नहीं है, तो यहाँ कुछ नहीं मिल रहा हमको। हम नेम मैच कर पा रहे हैं पर एड्रेस एग्जैक्ट मैच नहीं हो रहा है। एग्जैक्ट का मतलब कि वहाँ पर सिर्फ क्या मैचिंग हो रही है आपकी, सिर्फ क्यूबा हो रहा है और वाराडेरो। तो ये देखना है ये वर्ड ये क्या चीज़ है, इसे आप एक बार सर्च कीजिए, क्या ये सिटी प्लेस है क्या है, एक बार समझ लेते हैं इसको, उसके बाद इसका जजमेंट कर देते हैं। तो वाराडेरो टाउन इन क्यूबा है, ठीक है। तो हमें टाउन इन क्यूबा तो मिल चुका है, ये वाराडेरो में है क्यूबा में, बट आपको ना एड्रेस भी मैच होना ज़रूरी है, ठीक है। आपको दोनों चीज़ें मैच होना, तो ये चीज़ें हमें नहीं मिला है जो हमने ट्रांसलेट किया था। देखिए सेवनटीन साउथ हाईवे, ये चीज़ हमें मैच नहीं हुई है यहाँ पे, ठीक है। बाकी का दो चीज़ें मैच हो गई हैं और ये भी इन्फॉर्मेशन मैच नहीं हुआ, बाकी ये तो हो गया वाराडेरो इन क्यूबा हुआ है। तो इस केस में फिलहाल हम करेंगे नो एड्रेस मैच नहीं हो रहा, नो इन्फॉर्मेशन करेंगे और यहाँ लिख देंगे कि यहाँ पर जो भी आपको लगता है उचित वो लिख दीजिए और सबमिट करते हैं जजमेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे पहले इन सबको क्लोज कर देंगे यहाँ पे। बिजनेस नेम आपका है smile essential dental clinic, Dubai है ये, और ये इसका एड्रेस है। तो सबसे पहले इस पर क्लिक करेंगे और आई थिंक दुबई का है तो हो सकता है कि पेज आपका दूसरे लैंग्वेज में हो, इंग्लिश के अलावा अरबिक में हो सकता है, तो आई थिंक यहाँ नहीं दिया हुआ अरबिक में, तो ये अच्छी बात है। अब और यहाँ से अबाउट के बारे में बताया गया है, तो आप सीधे कॉन्टैक्ट पे भी जा सकते हैं या फिर आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं, ठीक है, कहीं पर एड्रेस मेंशन किया है तो, तो यहाँ देख लेते हैं हम स्क्रॉल डाउन करके, आई थिंक यहाँ नहीं दिया है, तो ये कॉन्टैक्ट का पेज है, यहाँ जाइए आप, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए सब पेज में भी कॉन्टैक्ट आ जाता है। इसका मतलब है कि आप उस पर नेविगेट हो रहे हैं। और फिर आपको वेरीफाई क्या करना है एक बार देख लीजिए, यहाँ से आपको ये वेरीफाई करना है, ये एड्रेस है आपका, ठीक है। और ये भी देख लीजिए ये क्या चीज़ है यहाँ जो दिया है इन्होंने, इस पूरे को कॉपी कर लेते हैं हम यहाँ पे फ़िलहाल तो, और यहाँ आते हैं और यहाँ हमें वेरीफाई करना है इस पेज पे, तो मैं यहाँ पर इस जगह पे ये पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो हमें बार बार देखना नहीं पड़ेगा। यहाँ पेस्ट करते हैं इस चीज़ को, जो एड्रेस हमने वहाँ से लिया था, ये हम एड्रेस वेरीफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने अभी यहाँ पेस्ट कर दिया है और अब देखते हैं यहाँ पे ऑफिस नंबर 314 AI ये कहाँ पर दिया है इन्होंने, इनका कॉन्टैक्ट देखते हैं। तो देखिए ये रहा टी ऑफ अत्तार शॉपिंग मॉल है और next to Karma centre A I, तो ये मैच हो रहा है यहाँ पे पूरा, ठीक है। दुबई भी दिया हुआ है, जिसे आप यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। ये वाला लिंक लेना है आपको जो मैच होता है, ठीक है। ये मैच हो चुका है, हम यहाँ पे मैच कर चुके हैं। यहाँ हम देख सकते हैं ये चीज़ जो हमने वहाँ से ली थी क्वेरी से, और ये दोनों मैच हो रहा है। और अब हम यहाँ से इसे रेस कर देंगे, यहाँ से इसे भी रेस करेंगे और अपने HITAP के इंटरफेस पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद में आपको लिंक मिल गया है ना, नेम एड्रेस दोनों मैच हो चुका है। इस नेम भी देख लीजिए यहाँ पे, smile dental Dubai, smile dental, smile essential dental clinic, smile essential dental clinic, यहाँ से देखिए यहाँ से मैच हो रहा है। अब हम आते हैं यहाँ पर, यहाँ पर वो लिंक पेस्ट करेंगे जहाँ पे एड्रेस दिया था और सबमिट करेंगे यहाँ से।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बिजनेस नेम है आपका सेडिस बाय द सी, और ये लिंक है, सबसे पहले लिंक पे क्लिक करना है और वेरीफाई क्या करना है उसे कॉपी कर लीजिए यहाँ से। तो हमें यहाँ से ये एड्रेस वेरीफाई करना है, ये एड्रेस होना चाहिए कहाँ पे, यहाँ पे। तो हम यहाँ पे इसे लिख के रख लेते हैं, ठीक है, इस जगह पे, तो हमें दिक्कत नहीं होगी। हम यहाँ पेस्ट कर देते हैं इसे, ये एड्रेस हमें वेरीफाई करना है, ठीक है, और इस वेब पेज पे वेरीफाई करना है। इसके कॉन्टैक्ट पेज पे भी देख सकते हैं या होम पेज पे भी। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये इनका website है सेडिस बाय द सी, ठीक है। तो आई थिंक आप जब यहाँ पर आएंगे ना तो ये नाम तो मैच हो रहा है। अब हम चलते हैं यहाँ पे देखते हैं कि क्या हमें कॉन्टैक्ट पे जाने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ये website है, इसे देख लेते हैं हम एक बार। सेडी बाय द सी है और रेस्टोरेंट मैनिया, स्क्रॉल डाउन कीजिए और, और ये एड्रेस वेरीफाई करना है जो हमने यहाँ लिखा हुआ। हम कॉन्टैक्ट पे चलते हैं सीधे और कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे और देखेंगे क्या इन्होंने कॉन्टैक्ट के पेज पर ये जो एड्रेस हमें क्वेश्चन में दिया है ये अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। अगर अवेलेबल होता है तो हम इस लिंक को ले लेंगे और नहीं होता है तो फिर नेम, एड्रेस या फिर किसी भी केस में हमें नो इन्फॉर्मेशन पे चेकबॉक्स पे क्लिक करना है और रीज़न देना है। तो यहाँ देखते हैं यहाँ क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो आई थिंक यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, बस कॉन्टैक्ट के पेज में एक फॉर्म दिया हुआ है और एक फ़ोन नंबर दिया हुआ है। तो जब भी ऐसा केस होता है ना और आपको जब इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आना है और आप नो इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे और यहाँ पे क्या मैच नहीं हुआ, एड्रेस मैच नहीं हुआ, तो हम लिख देंगे कि आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि no information of the address, no information of the address, इस तरह से आप लिख सकते हैं जो भी लॉजिक है, जो भी रीज़न आपको मिलता है, और सबमिट कर दीजिएगा जजमेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर दिया है बिजनेस नेम है पैसिफिक आइलैंड क्लब सेपियन, तो वही आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा पहले और विजिट करना होगा website को और फिर लोकेट करना होगा जो डिटेल क्वेश्चन में पूछी है। तो यहाँ पर यह website है, इसके कॉन्टैक्ट पेज पे क्लिक करके कॉन्टैक्ट को विजिट कर लेते हैं। हमको जो वेरीफाई करना है, हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो हमें वेरीफाई करना है उसे हमने कॉपी कर लिया है और उसको हम यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं जिससे कि हमें ईजी हो जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पेस्ट करने वाला हूँ जो एड्रेस दिया हुआ है, तो नॉर्थन मैरियन आइलैंड साइपना, ठीक है, ये हमें चेक करना है। और हम चलते हैं कॉन्टैक्ट पेज पे, आई थिंक कॉन्टैक्ट पेज पे चलेंगे यहाँ पर और ये चीज़ वेरीफाई करना है हमको। तो ये देखिए यहाँ दिया हुआ है five zero two three seven zero beach, तो ये मेंशन हो रहा है यहाँ पे मैच सैन एंटोनियो और नॉर्थ मारिया आइलैंड साइपेन एमपी, ठीक है। तो ये इतना डिटेल यहाँ दिया हुआ है, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। आई थिंक मैं इसे अभी इरेज कर रहा हूँ। और यहाँ देखिए five zero two three seven zero beach road match हो रहा है और ये नाम है इसका नॉर्थन मार मैरियन आइलैंड में है ये, ठीक है। और नाम है इसका पैसिफिक आइलैंड क्लब साइपेन। तो यहाँ आप देखेंगे Pacific Island Club Saipan name match हो जाता है और एड्रेस में जब हम यहाँ पर आते हैं तो एड्रेस में ये दिया हुआ है five zero two three seven zero beach road. तो देखिए यहाँ देखेंगे five zero two three seven zero beach road match हो रहा है और उसके बाद में ये यहाँ पर साइपेन और एफेटना A F E T N A ये चीज़ें दी गई हैं। तो यहाँ देखिए हाँ साइपेन भी मैच हो रहा है, ठीक है। तो इस केस में आप क्या करेंगे, इस कॉन्टैक्ट को ले लीजिएगा यहाँ से। जब इतनी चीज़ें मैच होती है तो आप कॉन्टैक्ट को ले सकते हैं कि यहाँ पर हमने वेरीफाई किया है और ये मिल चुका है और सबमिट कर दीजिए जजमेंट को।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं हम यहाँ पे लाइसी सिमोन वेल, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे सबसे पहले और हमें वेरीफाई करना है ये नेम और ये एड्रेस मैच होना चाहिए। इन दोनों में से कोई सी भी एक चीज़ अगर मैच नहीं होती है तो उस केस में नो इन्फॉर्मेशन के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और सबमिट करेंगे रीजन के साथ में, कमेंट के साथ में, ठीक है। अभी देखते हैं यहाँ पर कि इस website पर ये डिटेल अवेलेबल है या नहीं। लाइसी सिमोन वेल आपका जो है ये बिजनेस है, इसका नेम और एड्रेस दोनों मैच होना चाहिए। तो यहाँ पर अब देखते हैं, यहाँ पर देखिए ये जो नेम है ना, यहाँ पर नेम में दिक्कत लग रही है, नेम है लाइसी सिमोन वेल। तो दो कोई भी चीज़ अगर मैच मैच होती है तो आपको वही नो इन्फॉर्मेशन का चेक बॉक्स सेलेक्ट करना होगा। यहाँ देखते हैं ऐसी डिजोन और फ्रेंच का कुछ website है और ये अकेडमी डी डिजोन करके, तो नेम तो मैच हो ही नहीं रहा है, तो आप इसी में यहाँ आ जाइए और यहाँ पर लिख सकते हैं जो भी आपका रीज़न है इसके अंदर, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं जो हमारा रीज़न है, तो no information matching name and address यहाँ पे लिख देते हैं। नेम भी मैच नहीं हो रहा है और एड्रेस भी मैच नहीं हो रहा है, आई थिंक दूसरी एंटिटी है ये, और सबमिट करते हैं जजमेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेम प्लाजा दे और यहाँ पर इसका एड्रेस दिया हुआ है, तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, इसी लिंक पे वेरीफाई करना है इसी यूआरएल के ऊपर कि ये इन्फॉर्मेशन वहाँ मैच होती है नहीं होती है। अगर नेम और एड्रेस मैच हो जाता है तो जिस जो यूआरएल है जहाँ पर आपने मैच किया वो आपको कॉपी करके पेस्ट करना है, और अगर नहीं होता है तो नो इन्फॉर्मेशन वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये दूसरी लैंग्वेज में तो ट्रांसलेट कर लीजिए, राइट क्लिक कीजिए और पूरे पेज को ही ट्रांसलेट करना होगा आपको, जिससे कि आप इसे अच्छे से समझ सकें। तो हम वही करते हैं, इस पेज को पूरा लोड होने देते हैं, उसके बाद इसे ट्रांसलेट कर देंगे। तो यहाँ पर चेक करते हैं इसके बारे में, तो इन्फॉर्मेशन हम बगोटा ढूंढते हैं जो दिया हुआ है, तो बगोटा इस लोकेशन पर अवेलेबल है और ये देखिए यहाँ मेंशन किया हुआ है, आई थिंक हम चलते हैं पीछे फिर से, और ये देखिए यहाँ बगोटा सिटी हॉल है ये, और यहाँ जब देखेंगे क्वेश्चन में तो क्या है प्लाजा, ये यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, इसको भी हम ट्रांसलेट करके देखते हैं ये बगोटा सिटी हॉल ही है या क्या चीज़ है वो समझना होगा हमें। यहाँ देख लेते हैं कि ये क्या बगोटा सिटी हॉल है क्या। तो यहाँ पर हम इसे कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद में इसे ट्रांसलेट कर लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि आई थिंक ये स्पेनिश में है। तो ये देखिए बॉलीवर स्क्वायर इन बगोटा, तो बॉलीवर स्क्वायर इन बगोटा दिया हुआ है यहाँ पे, और एड्रेस है C R seven eleven ten last, ठीक है, ये एड्रेस है C R S seven eleven ten. तो यहाँ देखिए सी आर ए एट दिया हुआ है और ten sixty five I think match नहीं हो रहा है। तो जब ये मैच नहीं होता है तो उस केस में भी एड्रेस मैच नहीं हो रहा है, तो हम जाएंगे नो इन्फॉर्मेशन पे और यहाँ पे लिख देंगे कि address address mismatching with the business, ठीक है, इतना लिख के आप सबमिट कर दीजिए। तो नो इन्फॉर्मेशन एड्रेस मिसमैच इस तरह से आप लिख सकते हैं, जो भी आपको लगता है वह लॉजिक है वो सही लिखिएगा, कुछ भी यहाँ पे फॉल्स कमिट, कुछ भी फॉल्स टाइप नहीं करना है आपको, ठीक है। तो सबमिट करते हैं जजमेंट को। So we have just pass the qualification test. तो गाइस बस ऐसे ही करना है, सभी को ध्यान दीजिएगा, सभी जितनी भी क्वेरीज आती है उनको वन बाय वन टाइम आपको चेक करना है। रूल्स मैं आपको बता चुका हूँ, फिर से अगर समझ में नहीं आता तो वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिएगा। स्टार्टिंग में जहाँ पे मैंने रूल्स बताए थे, एक मैट्रिक्स शो की थी आपको, जहाँ पर वो मैट्रिक्स आपको गाइड कर रही थी कि कैसे करना है किसके केस में, ठीक है। आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। और देखिए इसे एंटिटी क्यूरेशन क्लाउड समझ के मत कीजिएगा, ये सिर्फ इस website पर ही आपको चेक करना है, यहाँ पर चेक कीजिए बस, और कहीं नहीं जाना है। इस website के होम पेज पर अकाउंट एड्रेस पर अगर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो नो इन्फॉर्मेशन करके रीजन दे दीजिएगा कमेंट में। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और कंसेप्ट समझ में आ गया होगा और आप इस पर काम करना शुरू कर देंगे। और अगर आप काम कर रहे हैं कंटिन्यूस के ऊपर तो इन चीज़ों का ध्यान रखें जो मैंने रूल्स में भी आपको बताई थी। Thank you for watching, have a great day, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।